जीवन आज हम हिंदी के कार्रेपत्ति का करेंगे 30 सिप्तेंबर की 83 ए तो नमस्ते प्यारे बच्चो स्वतंतिता की और पार्ट पढ़कर आपने गांदी जी के बारे में बहुत सी बातें जानी थी तो हमने जाना कि वो कितने इमानदारी थे, कितने अच्छे से जीवन बिताते थे महात्मा गांदी का जो जनम दिन है वो 2 अक्टूबर को पूरे देश में गांदी जैनती के रूप में बनाया जाता है आईए गांदी जैनती के उपलक्षे में आज इस पार्ट में कुछ नया सीखते हैं तो निमलिखे शब्दों का प्रियोग करके आपको गांदी जी पर एक अनुछेद लिखना है गांदी जी का जनम डैश को गुजरात के पूर बंदर में हुआ तो गांदी जी का जो जनम था वो कब हुआ था वो 2 अक्टूबर 1869 में पूर बंदर नामक एक जगा में हुआ उनका पूरा नाम डैश था उनका पूरा नाम मोहन दास करमचंद गांदी था इन्होंने अंग्रेजों से भायत को डैश और डैश के मार्क पर चलकर डैश दिलाई तो इन्होंने अहिंसा और सत्ते के मार्क पर चलकर क्या किया था आजादी दिलाई थी मात्मा गांदी की समादी का नाम क्या है राजगाट आप यहाँ पर जा भी सकते हैं गांदी जी को सभी लोग प्यार से डैश बुलाते हैं क्या बुलाते हैं बापू बुलाते हैं अब आंगे गांदी जी के तीन मंदर हमें जीवन के महतपूर संदेश देते हैं आई ये नीचे दिये गए चित्रों को देखकर पता लगाते हैं तो ये क्या आप कह रहा हैं के लिए बाए